हेलो दोस्तों, क्या हाल है। आज हम बात करने वाले हैं किसान रजिस्ट्री के बारे में। किसान आईडी कार्ड और किसान रजिस्ट्री किस प्रकार से करना है, पूरी जानकारी एक्स वाई जेड बताने वाला हूं, जैसा कि आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी एक्स वाई जेड बताने वाला हूं। आप यहां पर देख सकते हैं किसान रजिस्ट्री और farmer id kisan card कैसे बनाएंगे। बात करते हैं सीएससी, विदाउट सीएससी से आप खुद से करेंगे घर बैठे तो किस प्रकार से होगी ये प्रोसेस, और एक एरर आ रही है जीरो को लेकर के, तो जीरो वाली जो एरर है उसे कैसे सॉर्ट आउट करेंगे पूरी जानकारी बताएंगे और रजिस्ट्रेशन पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, कहीं से स्किप ना करें। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड रहेगा, राइट। तो यहाँ पर आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन करना है आपको बाहर से करना है, क्योंकि सीएससी आपको लॉगिन नहीं करके दिखा रहा हूं मैं। बिना सीएससी के भी आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो करना कैसे रहेगा उसको आपको पूरी प्रोसेस यहाँ पर देख लेना। देखिए फार्मर का रजिस्ट्रेशन आपको करना है तो आपको यहाँ पर फार्मर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, या फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे ना तो आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको रजिस्ट्रेशन वाला। तो थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रीन को थोड़ा नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा create, create new user account. इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं ना तो आपके सामने एक नई नई विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर जैसे हम क्लिक करते हैं इसके ऊपर, तो अब यहाँ पर करना क्या रहेगा, आपको सर्वप्रथम आपका जो आधार कार्ड नंबर है उसे यहाँ पर इंटर करना रहेगा, राइट। जैसे आप कंफर्मेशन ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर अपडेट है उसी के ऊपर एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर अपडेट कर देना है, वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद जैसे यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार की जानकारी देखने को मिल जाएगी, राइट। तो यहाँ पर आपका जो नाम वगैरह सब कुछ आपको पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरी जानकारी आपके सामने ओपन हो जाएगी, मतलब आपका नाम और आपकी पूरी जानकारी जो रहती है पर्सनल, आपकी जो आइडेंटिटी की जो जानकारी रहती है वो सब कुछ आधार कार्ड से पेश होकर के आ जाएगी। अब यहाँ पर करना क्या रहेगा, आपका जो मोबाइल नंबर है उसे यहाँ पर इंटर करना रहेगा। इंटर करने के बाद में दोस्तों उस पर एक ओटीपी आएगा। जो मोबाइल नंबर आपका रजिस्ट्रेशन में मतलब आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है उसी को यहाँ पर इंटर करेंगे। वहां पर देखेंगे आपका एक ओटीपी वापस से आपके पास आएगा, वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई करने के बाद में यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने जैसे वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया। अब आपको पासवर्ड बनाना रहेगा, क्योंकि हम आईडी और पासवर्ड दोनों जनरेट कर रहे हैं। तो पासवर्ड कैसे बनाएंगे, आपका नाम एट the rate लगा के वन टू थ्री, इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड को जनरेट कर लेना, दोनों जगह आपको इंटर कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कि आपकी जो रजिस्ट्रेशन है मतलब आपका जो फॉर्म है उसको आपको यहाँ पर एक्टिवेशन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर सक्सेसफुली का मैसेज भी आ जाएगा, ओके करेंगे एंड then उसके बाद में वापस से लॉगिन करना रहेगा। यहाँ पर आपका जो नंबर है मोबाइल नंबर उसे आपको इंटर करना रहेगा। पासवर्ड जो आपने अभी क्रिएट किया है वो पासवर्ड यहाँ पर लॉगिन करेंगे। कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पर इसे साइन अप कर लेंगे, राइट। तो यहाँ पर ये पूरी प्रोसेस आपको कर लेना है, ठीक है। आप चाहे तो इसे मोबाइल से भी कर सकते हैं। चलिए इसके बाद में यहाँ पर आपके सामने ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये पूरी जानकारी जो आपकी प्रोफाइल की है वो सब आपके सामने यहाँ पर डिस्प्ले होने लगेगी। आपका नाम, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर रजिस्टर्ड फार्मर, इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सिंपली जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार की जानकारी आएगी। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपके मोबाइल नंबर को चेंज करना है, इसे नो करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको नो कर देना है। नो करने के बाद में यहाँ से आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर नो करने के बाद देखेंगे दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर है उसे आप वेरीफाई कर चुके हैं। जीमेल आईडी अगर आपके पास हो और आपकी जीमेल आईडी एक्टिव हो तो आप यहाँ पर उसे एक्टिव कर सकते हैं, मतलब उस पर भी ओटीपी डाल सकते हैं, अदरवाइज इसे छोड़ दीजिएगा, है ना, जरूरी नहीं है। चलिए इसके बाद में यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, आप सभी ने बहुत सारे मेरे जो लास्ट वीडियो उसमें कमेंट भी किए हैं कि सर हमारा हंड्रेड परसेंट मैच नहीं होता है, तो उसके लिए आपको मैं पहले बता दूं कि आपका नाम हिंदी में और अंग्रेजी में एक जैसा होना चाहिए। इसके बाद में पूरी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो फादर नेम भी आपको हिंदी में आपको टाइप करना रहेगा, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मैच तभी होता है जब आपका नाम सही से आपने मैच करवाया है, ठीक है। कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपकी जो कैटेगरी है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर देखेंगे कि फार्मर का आपका जो फोटो है वो आधार कार्ड से पेश होकर के यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये फोटो आपके सामने देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर कुछ गलतियां होती है वो समझ लीजिएगा। मैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के मार्गदर्शिका के अनुसार योजना हेतु पात्र रख, पात्रता रखता हूँ और इसमें आवेदन करना चाहता हूँ। तो मतलब अगर आपको सम्मान निधि की योजना को बंद ना हो इसलिए आपको Farmer Id Registration करना होता है, तो इसे यहाँ पर यस करेंगे, इसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। अब देखिए एक प्रॉब्लम यहाँ पर भी आती है, रजिस्ट्रेशन। देखिए आपका जो नाम है, मतलब आपका जो एड्रेस है, उस एड्रेस को यहाँ पर आपको इंग्लिश में टाइप होकर रहेगा और यहाँ पर हिंदी में भी आपका पूरा एड्रेस आपको टाइप करके यहाँ पर इंटर करना रहेगा। अगर पहले से अगर डला हुआ है, पहले से इंटर है तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपका पिन कोड डालेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। देखिए यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन ये वाला रहता है, इंसर्ट लेटेस्ट रेसिडेंटल डिटेल, इसे आपको कुछ नहीं करना, छोड़ देना है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो ओनरशिप की डिटेल आपको यहाँ पर देना रहेगा। ओनरशिप में आपकी जमीन स्वयं की है या फिर किराए पे है तो आप यहाँ पर स्वयं आपका जो है ओनरशिप आपको स्वयं का लेना रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑक्यूपेशन की बात करें तो आपका क्या काम करते हैं, मतलब एग्रीकल्चर ही है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सिंपली ये प्रोसेस आपको करने के बाद में लेन डिटेल आपको फेस करना रहेगा। तो यहाँ पर कुछ लोगों को बहुत ज्यादा समस्या आती है, वो भी समझ लीजिएगा क्या समस्या आती है। सबसे पहले आपका जो डिस्ट्रिक्ट है, सब डिस्ट्रिक्ट है और आपका गांव शहर जो भी है जहां पर आपकी जमीन स्थित है, वो सब आपको यहाँ पर इंटर करना रहेगा। इसके बाद में मैं आपको पूरी प्रोसेस दिखाता हूँ, सर्वे नंबर वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर इंटर करना रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं सर्वे नंबर हमने जैसे इंटर किया, इंटर करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा सबमिट वाला। सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो सबमिट जैसे क्लिक करने के बाद में आपके सामने जो आपका जो लेन डिटेल किसके नाम से जमीन है वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो एक बार इसे वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा। चलिए इसके बाद में यहाँ पर जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये वाला जो प्रोसेस है वो आ जाएगी। अब इसमें जो आपके जो कितने खसरे आपके इसमें ऐड है, कितने सर्वे इसमें ऐड है, वो सब आपको यहाँ पर वेरीफाई करना रहेगा। इन सबको आपको एक बार या तो मैनुअली आप चेकबॉक्स के ऊपर क्लिक लगा सकते हैं और अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो बाद में आपके सामने वेरीफाई का ऑप्शन भी आगे आएगा, तो उसे आपको वेरीफाई कर लेना है। थोड़ी देर के लिए कुछ प्रोसेस आपके सामने यहाँ पर चलने को मिलेगी, मतलब देखने को मिलेगी। चलिए इसके बाद में यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार की जानकारी आ जाएगी। तो ये जो आपका जो खसरा नंबर है यानी कि सर्वे नंबर है उसे आपको वेरीफाई कर लेना है, सबमिट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जैसे जैसे सबमिट किया है, सबमिट करने के बाद में यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो एक ऑप्शन और आएगा इसमें वेरीफाई का। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने जैसे जैसे सबमिट कर लिया। सबमिट करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन भी आएगा। कुछ लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास कुछ खसरे हमारे ऐड होकर के छोड़ दिए गए हैं तो उसे हम कैसे करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों अगर आपने पहले एक बार बना लिया है, आपकी Farmer Id कंप्लीट हो गई तो पटवारी के द्वारा वापस से सुधार किया जा सकेगा। तो यहाँ पर वेरीफाई वाले ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ से आगे बढ़ सकेंगे। तो ये वेरीफाई हो चुका है, एक, एक ही सर्वे हमारा इसमें एड था, इसलिए हमारे पास यहाँ पर एक ही सर्वे आया है, ठीक है। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। आपकी मार्जिनल जो आपकी जो जमीन है वो कितनी है, एक हेक्टेयर से कम है, एक हेक्टेयर से ऊपर है या फिर मिडिल में है। तो ये सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में आपकी समग्र आईडी की डिटेल भी आपको पेश कराना रहेगा, क्योंकि कुछ जानकारियां आपके समग्र आईडी से भी पेश होती है, इसलिए दोस्तों आपकी जो समग्र आईडी की डिटेल है उसे आपको कंप्लीटली यहाँ पर इंटर करना रहेगा। अब देखिए यहाँ पर आपको अप्रूवल करना रहेगा। तो अप्रूवल करने के लिए आपको यहाँ पर एग्रीकल्चर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन जो है, दोनों ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा। कंफर्मेशन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जैसे इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं ना, कंफर्मेशन वाले ऑप्शन और नीचे एक और ऑप्शन दिया गया, इन सभी को आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने सेव वाला ऑप्शन आएगा। अब जैसे देखिए मैं जैसे इसको सेव करता हूं तो एक एरर आती है। अभी फिलहाल मैं आपको एरर के बारे में बता दूं, ये एरर क्या है, जीरो को लेकर के एक एरर सभी के साथ आती है। तो इसके लिए बहुत सारे कमेंट भी आए लास्ट वीडियो पे, तो मैं आपको बता दूं ये एरर किस कारण से आती है दोस्तों। पहले तो आपकी जो ब्राउजर है, ब्राउजर की हिस्ट्री आपको क्लीन कर लेना है, ब्राउजर चेंज कर लेना है, और अगर इन सब के बाद में भी नहीं होता है तो ये कभी-कभी सर्वर के कारण से भी होता है। तो ये जनरली तीन प्रॉब्लम तीन कारण से आती है। ये तीनों प्रोसेस आपको कर लेना है अगर आपके सामने भी जीरो वाली ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो, ठीक है। तो ये यहाँ से शॉर्ट आउट हो जाएगा। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आप आराम से यहाँ से ऐसे जैसे सक्सेस वाले इसके ऊपर जैसे सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर सक्सेस वाला मैसेज आपके सामने देखने को मिल जाएगा। मतलब ये जीरो की अगर प्रॉब्लम आपके सामने आ रही है ना, तो आपको ये तीनों काम करना जरूरी रहेगा। पहला तो है आपका रजिस्ट्री आपको क्लिक क्लीन करना है, मतलब आपका ब्राउजर की हिस्ट्री आपको क्लीन करना है। इसके बाद में आपका ब्राउजर ही चेंज करके देख लेना है अगर ऐसा हो जाता है तो। कंप्लीट होने के बाद आपके सामने रजिस्टर्ड सक्सेसफुली, रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पर आपके सामने मैसेज आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक पीडीएफ वाला ऑप्शन भी आएगा। उस पीडीएफ को आपको यहाँ पर इंटर करेंगे तो आपके सामने जो आपकी जो फाइल है वो कंप्लीट होकर के आप वहां से प्रिंट आउट दे सकेंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। किसी कारण से कोई समस्या हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।